बिहार में महागठबंधन सरकार में जैसे हिचकोलों का तूफान आ रहा है। पहले भरपूर तनातनी के बाद कुशवाहा जेडीयू से अलग हुए, अब तेजस्वी को नेता के तौर पर पेश करके नीतीश पार्टी घिर गई है। बिहार की राजनीति में लगातार आरजेडी जेडीयू में हुई डील की चर्चा होती ही रहती है। ऐसी चर्चाओं के बीच अब रोहतास दिनारा से आरजेडी विधायक ने बड़ा बयान दिया है। विजय कुमार मंडल ने दावा किया कि होली के बाद उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बन जाएंगे। वहीं नीतीश कुमार द्वारा दो हज़ार पच्चीस में तेजस्वी के नेतृत्व में चुनाव लड़े जाने वाली बात पर राजद विधायक ने कहा कि दो हज़ार पच्चीस अभी दूर है। हम कहते हैं कि होली के बाद तेजस्वी यादव को बिहार की जिम्मेदारी सौंप दी जाएगी। वहीं सीएम पद को लेकर जेडीयू और आरजेडी के बीच चल रही दबाव की राजनीति पर विरोधी दल के नेता चुटकियां ले रहे हैं। बिहार में सीएम पद को लेकर महागठबंधन के बीच दबाव की राजनीति शुरू हो गई है। कम से कम राजद विधायक विजय कुमार मंडल के बयानों से तो यही लगता है। राजद विधायक ने जब ये कहा कि उन्हें पूरी उम्मीद है कि होली के बाद नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री का पद सौंप देंगे, तो राजनीतिक गलियारों में बवाल मच गया।
और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी पर भी हमको भरोसा है कि जो उन्होंने कहा है कि तेजस्वी के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा, तो पच्चीस तो दूर है, अब इस मार्च में ही हमको उम्मीद है कि तेजस्वी बिहार का नेतृत्व करेंगे।
C M बनेंगे बिहार?
हाँ, बिहार में फागुन के बाद, फगुआ के बाद तेजस्वी जी बिहार की कमान संभालेंगे, ऐसा हम लोगों को उम्मीद है। और कहीं से हमको शक नहीं हो रहा है कि नीतीश जी हमको प्रभार नहीं देंगे।
राजद विधायक के मुंह से निकले इस बयान के चलते राजनीतिक गलियारों में किरकिरी होने लगी है। अब इस किरकिरी के बाद बचाव के लिए राजद के वरिष्ठ नेता भाई वीरेंद्र सामने आए और उन्होंने कहा कि किसी अन्य नेता के बयानों का कोई मतलब नहीं है, बल्कि इसका फैसला राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करेंगे। लेकिन भाई वीरेंद्र ने अपने इस बयान से जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के उस बयान को खारिज कर उन्हें औकात दिखा दी, जिसमें ललन सिंह ने दो हज़ार पच्चीस में सीएम का नाम तय करने की बात की थी। ये अलग बात है कि ललन सिंह ने बाद में अपने बयानों से पलटी मार ली।
मैंने पहले भी कहा ना कि जदयू का मतलब है नीतीश कुमार, आरजेडी का मतलब है लालू यादव। और नीतीश कुमार ने पहले ही कहा था कि मेरे बाद यही देखेंगे, बिहार को संभालेंगे। तो निश्चित रूप से ये समझना चाहिए आप लोगों को भी कि आने वाले कल का मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव ही होंगे, जिन्हें ताजपोशी नीतीश कुमार मिलकर करेंगे। अब कहीं कोई आग लगाने से दोनों आदमी हटने वाले नहीं हैं।
होली बाद क्या कुछ नज़ारा बदलेगा?
देखिए, अब होली बात मैं तो नहीं कहूँगा, मैं ये कह रहा हूँ कि ये बजट सत्र है, बजट सत्र के बाद आप हमसे बात कीजिएगा तो मैं स्पष्ट रूप से बताऊंगा।
वहीं इस पूरी सियासत में असहज हुए deputy C M Tejashwi Yadav media के सामने कुछ भी खुलकर बोलने से परहेज करते नजर आए। उन्होंने कहा कि सीएम बनने की उन्हें कोई हड़बड़ी नहीं है।
सर, एक
तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि हम लोगों को हम पहले ही बता दे रहे हैं, हमको कोई हड़बड़ी नहीं है। अब इसके मायने आप समझ जाइए कि क्या है।
सही बात।
सर कोई धोखा तो नहीं हुआ आपके साथ? कोई धोखा तो नहीं हुआ? ये
किस बात का धोखा होगा?
ये जो लग रहा है कि बात तो चेंज हो रहा है कि ये बनेंगे, पच्चीस में बनेंगे, चौबीस में बनेंगे।
किस बात का धोखा? नहीं नहीं, कौन बोल रहा है?
ललन सिंह बोल रहे थे, ललन सिंह बोल रहे थे।
नहीं नहीं, वो आप लोग पूछ रहे हो ना, पच्चीस चौबीस वो तो दूर की बात है, तो क्या गलत बोला उन्होंने?
जी।
इधर महागठबंधन सरकार में सीएम पद को लेकर चल रही तनातनी के बीच विपक्षी पार्टियों को नीतीश सरकार को कोसने का एक और मौका मिल गया। इसको लेकर एक तरफ जहां राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा ने अपने पहले के दावे पर ताल ठोकते हुए राजद और जेडीयू के बीच हुई कथित डील को सत्य करार दिया और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर चुटकी ली।
नीतीश कुमार जी की बातों से ठीक उलट नीतीश जी ने पहले ही घोषणा कर दी है कि अगला तेजस्वी यादव, और ललन सिंह जी ने कह दिया, आप लोगों के सामने कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं, हमने नहीं कहा है। और फिर कल किस तरह से उनको अपना वापस लेना पड़ा, ललन सिंह जी को अपनी बात वापस लेनी पड़ी और उनको भी कहना पड़ा कि नहीं नहीं नहीं, नीतीश जी ने जो किया है, कहा है, वही सच है। और उधर से फिर तलवार निकाल ली आरजेडी के लोगों ने, उन लोगों ने कहा कि कैसे हो सकता है, और उसी का परिणाम था ललन सिंह जी ने जो कहा मुख्यमंत्री जी के बयान से उलट, उसी का परिणाम था कि माननीय मुख्यमंत्री जी को दो ढाई घंटा तक इंतजार करना पड़ा।
वहीं दूसरी तरफ भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर चुटकी लेते हुए कहा कि अब जेडीयू के खंभे हिल रहे हैं। आरजेडी के विधायक नीतीश कुमार पर सीएम पद छोड़ने का दबाव बना रहे हैं। वहीं नीतीश कुमार विपक्षी एकता के बहाने पीएम का ख्वाब देख रहे थे, तो फिर नीतीश कुमार आखिर अब क्यों निरीह प्राणी बने दिख रहे हैं?
और जदयू के खंबे हिल रहे हैं। अगर उनकी, मैं तो आज तो और भी मुझे हमारे मित्रों ने बताया कि आरजेडी के एमएलए कह रहे हैं कि होली के बाद आप मुख्यमंत्री पद छोड़ दीजिए, तो ये भी सुन रही हैं। तो आगे आगे देखिए होता है क्या, हम तो अभी तमाशा देख रहे हैं, आगे आगे देखिए होता है क्या।
जाहिर है होली के बाद एक बार फिर से सीएम पद को लेकर आरजेडी और जेडीयू के बीच बिहार में प्रेशर पॉलिटिक्स की गूंज सुनाई दे सकती है। माना जा रहा है कि ललन सिंह के कथित बयान, जिसमें उन्होंने दो हज़ार पच्चीस में सीएम पद के दावेदारों के नामों की चर्चा की बात की थी, उससे डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव नाराज हो गए थे। इसी कारण तेजस्वी यादव बीते दिनों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कृषि रोड मैप कार्यक्रम में तकरीबन डेढ़ घंटे लेट से पहुंचे थे। उसकी राजनीतिक गलियारों में खूब चर्चा भी हुई थी। इस तरह कहा जा सकता है कि फिलहाल महागठबंधन के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और सीएम पद पर जल्द ही कोई फैसला नहीं होता तो जेडीयू और आरजेडी में तकरार और बढ़ सकती है। पटना से राजीव मोहन की रिपोर्ट, आज की खबर।